हेलो स्टूडेंज गुड मॉनिंग बेटा आप सभी का एक भर फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल एसको सलिय एजूकेशन में और बेटा आज हम कर रहे हैं हमारी फिप्थ किलास का हिंदी का टेंथ लेसन रानी लक्षमी भाई बेटा यह के लगून नाटक के रूप में इसको बनाय गया है तो अगर आप दो चार बहन बाई हो या आसपास में आपस में फ्रेंड्स हो तो इसको नाटक के रूप में पढ़ना हो तब उसको बहुत अच्छे से इसको पढ़ने में तुम्हें आनन्द आएगा और अच्छे से समझ में भी आ आवाज आ रही है क्या आवाज आ रही कौन सा गाना चल रहा है बुंदेले हर बोलों के मुख हम ने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मर्दानी वै तो जासी वाली रानी थी यह गाना बज रहा है पीछे तो पहला तरह से चल रहा है एक सजा हुआ हाथी खड़ा है और उस पर दो बालक बैठे हैं एक का नाम पेश्वा नाना सहाब है और दूसरे का राव सहाब। और सडक के किनारे एक नटकत बाले का अपनी पिता की उंगली था में खड़ी है और हाथी को देख रही देखो ये खड़ी है ना ऐसे नाना साब ओ छबीली हम हाथी पर चड़ कर जा रहे हैं पर बैठा है तो वो नाना साब वहीं से बोलते हैं कि छबीली हम तो हाथी पर चड़ कर जा रहे हैं छबीली किसका नाम था मनुबाई का यानि कि लक्ष्मी बाई का जो आगे चल के लक्ष्मी बाई बनी बच्पन में उनका नाम मनुबाई था और प्यार से लोग उसको छब तो मनुबाई फिर क्या कहते है चरह ठैरो मैं भी तुम्हारे साथ जाओंगी मुझे भी हाथी पर बिठा कर ले चलो नाना सावांस कर हम तुम्हे साथ नहीं ले जाएंगी मनुबाई फिर क्या कहते है तुम साथ नहीं ले जाओगे तो मैं दूसरे हाथी पर चड़ कर आ जा नाना सहब कहने हैं, आजाना हाथी जुमत हुआ आगए चला जाता हुँ बैठा हाथी पर अच्ला जाता है। मनु बाई पिता जी से हम भी हाथी पर चढ़ेंगे मोरोपंत कहते हैं मोरोपंत कोन है ये मनु के पिता जी है बेटी मनु हमारे पास हाथी कहा है मनु बाई नहीं नहीं मुझे ये कुछ नहीं सुनना बस हमें भी हाथी पर चढ़ाओ और बच्चे जैसे जिद करते हैं मचलत वह कहते हैं, वह तो राजे हैं, उनके पास हाथी है, लेकिन हमारे पास थोड़े ही हाथी, तो तुमारे भागे में हाथी नहीं है, अब मनु बाई रोब से कहते हैं, आपको क्या मालूँ मेरे भागे में तो दस- сюж intensive gegangen की सवारी लिखी है, वो कहते हैं एक नहीं, दस- दस एती हैं मेरे भागे में क्या आप एक के लिए कह रहे हो मोरुपंद कहते हैं इश्वर तेरे भागे को चार चांद लगाए तू दस नहीं बीस यो हाथियों की स्वामानी स्वामिनी बने तो कहता है कि दस नहीं तेरे तो बीस बीस हाथि हों कि बच्चे को खुश करने के लिए वो खूब धन जमा होगा, बच्चे कहा देते हैं ने बड़ा होके मैं ये करूँगा और वो करूँगा, तो ऐसे ही मोनोबाय कहते हैं कि मैं जब बड़ी हो जाओंगे तो मेरे पास देखना बीस बीस आती होगे, बहुत सारे नोकर, चाकर और खूब सारा धन भी होगा, मोर उप चैन छै से 10 वर्ष के बच्चे आंगन में गुढिया गुढिया का खेल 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 रही हैं ये, बच्चों के दो दल बने हुए, एक दल कन्यापक्स बनता है और दूसरा वर्पक्स, शादी कर रहे हो गुढ़े-गुढियों, गुढ़े-गुढियों की विवाज जो करना ह वहीं पास से मनु भाई भी जा रहे हैं, कुछ बच्चे खेल खेल दें गुड़े गुड़ियों का, और वहीं से मनु भाई भी निकल रहे हैं, जा रही है वो, तो चमपा कहती है, उसे मनु इधर आना, तो मनु को बुला रही है कि इधर आओ, लेकिन मनु भाई क्या कहती है अब मोनु पूछ रहे, बोलो क्या काम है, चम्पा हम गुड़े गुड़ियों का विवहा करेंगे, बाजे बजेंगे प्रिती भोज होगा, बताओ तुम किस और सामिल होना चाहोगी, तुम वरपक्स में होना चाहोगी या वधुपक्स में, मनु बाई कहते हैं, मैं किसी और भी सामिल नहीं होगी, मैं तो किसी भी पक्स पे सामिल नहीं होगी, मुझे कहीं और जाना है, तो वहाँ पे चम्पा पूछ लेते हैं, कहां जाओगी, अब मनु बाई कहते हैं, तुम देख नहीं रही मेरे हाथ में तलवार है, देखो मनु तलवार लिए खड़िये हैं न मैं आजकल नाना सहाब के साथ तलवार चलाना सीख रही हूँ तलवार चलाना सीख रही है चमपा उसे कहती है अरी लड़की होकर तुम ये क्या कर रही हो ये तु लड़की है गुड़े-गुड़ियों का भ्याकर घर किस तरह से बसाया जाता है ये सीख तु तलवार चलाना क्यों सीख रही है अब मनु भाई उसे कहतें ओ भौली चमपा तुझे क्या मालूम की फुर्शों की तरह इसनियों को भी इसनियों से देश की रक्षा करने शीखने चाहिए कि यह देश की रक्षा करना recommend पूर्शों का ही काम नहीं है हम इस्तरियों को भी करना चाहिए इसलिए मैं अस्तर सास्तर चलाना सीख रही हूँ इसलिए मैं हत्यार चलाना सीख रही हूँ कि मैं भी आगे चलके देश की रक्षा करूँगी ठीक है सुन्दर खड़ी है वो जो गुड़े गुड़ियों का भ्या कर रहे हैं उन लड़ियों में वो कह रही है तो क्या तुम सत्रू के साथ लड़ोगी अमनुबाय कहते है लड़ोंगी ही नहीं उसे सत्रूता रख करने का मज़ा भी चखा दूगी देखना एक दिन सारे सत्रू सीर पर पैर रख कर भाग जाएंगे सीर पर पैर रख के भागना मतलब बहुत तेजी से भाग जाना की डर के भाग जाएंगे सुन्दर कहती अरे तू तो बड़ी बहादुरी की बाते करती है अब मनु भाई कहती है क्या तू ने मुझे यूँ ही समझ रखा है मैं तो हूँ ही बहादुर हूँ अब बच्चों कह रहे हैं मैं तो हूँ ही ऐसी कह दें तू तो बड़ा शान और तो और तो क्या मैं तो हूँ समझदर तो ऐसे वो मनु उससे कह रही है कि तू मुझे यूँ समझ रही है मैं तो बहुत बादूर हूँ मनु भाई उसके बाद चमपा कहती है अब तुम जाओ तुम्हारे हमारे रास्ते अलग अलग है ठीक है तू जा अब हमें तेरे मेरे रास्ते अलग है क्यों है अलग बिटा क्योंकि चमपा को तो गुड़े गुड़ियों के भ्या करना है और मनु भाई को अस्तर सस्तर शीखना है वो तलवार बाजी शीख रही है मनु भाई जा रही हूँ और कहे देते हूँ कि यदि तुम भी अस्तर सहस्तर चलाना सीख लोगी तो अच्छा रहेगा कह रहेगी इन गुड़े-गुड़ियों के भ्या में कुछ नहीं रखा है अस्तर सहस्तर चलाना सीख रहेगी तो अच्छा रहेगा आगे है युद्ध का मैदान अब युद्ध का मैदान तयार हो गया है एक और अंग्रेज लेटिनेंट वैसेना की टुकडी दूसरी और लक्षमीबाई नाना सहेब और कुछ अन्ने योदा दिखाई दे रहे हैं अब यू दो रहा है बिटा अब सुत्रधार वहाँ पे कहता है हुई वीर्ता के वैभाव के साथ सगाई जहांसी में ब्या हुआ राने बन आई लक्षमे बाई जहांसी में इनकी गाता छोड़ चले हम जहांसी के मैदानों में जहां खड़ी है लक्षम भाई ने बच्पन में कहा था कि मेरे भागे में दस दसाती रखे हैं तो इसी को आगे उसने पूरा करके ही दिखा दिया कि जब उसकी शादी जहासी के महराज के साथ हो गई तो जहासी की रानी बन गई है और अब महराज की मृतों के बाद उसको जहासी का सासन ही करना हो गया है वो सासन कर रही है जहासी पे वहां के रानी बन गई है और वो अंग्रेजों के साथ युद्ध कर रही है लक्ष्मी बाई मर्द बनी मैदान में कि उसको तलवार बाजी आती है युद्ध करना आता है तो वो युद्ध करने के लिए मैदान में पुर्षों के साथ खड़ी है लक्ष्मी बाई, लक्ष्मी बाई कहते हैं नाना साहब आप सेना को लेकर बाई और से सत्रों पर आखरमन कीजिए, बता रहे हैं नाना साहब को कि आप बाई और से सत्रों को घेरिये, नाना साहब तुम कहां रहोगी, लक्ष्मी बाई आप मेरी चिंता मत करो, जाओ सत्रों पर तूट पड़ो अब नाना साहब कहते हैं आज सत्रु सावधान है तुम भी शजग रहना मैं चलता हूं और सबी प्रस्थान कर जाते हैं प्रस्थान मतलब चले जाते हैं फिर लक्स्मी बाई राव साहब आप दाई और से सत्रु को घेर लो किसी सत्रु को जीवित मत तुमको बता रही है कि वो उधर से युद करेगा वो उधर से युद करेगा ठीक है राव साब आज ऐसा ही होगा आप चिंदा ने करें महारानी और फिर प्रस्थान कर जाते हैं सुन्दर आज तुम दमोदर राव की रक्षा करना और देखना मेरे सरीर को कोई हाथ ने लगा सके मैं चलती हूँ और जांसे की रानी लक्षिनवाई सुन्दर से क्या कह रही है कि तुम दमोदर राव राव उनका बेटा है और उनकी रक्षा करना उसको देखना कि कोई भी जो दुस्मन है वो मेरे सरीर को हाथ ना लगा या अगर मैं वीरगती को प्राप्त होती हूँ तो मुझे वहाँ से उठा ले जाना परदे के पीछे से तलवार की कट कट की आवाज हाई मरा ओ यह रानी है या मोद पानी पानी हाई है कोई है बचाओ बचाओ मैं जैसे युद्ध में जो आवाजे होती हैं कोई कह रहा है हाई कोई कहता है मरा कोई कह रहा है बचाओ मैं इस तरह की आवाजे युद्ध जैसी आ रही है पिछे से तुम्हारी करनी का यही परिनाम है कायर मंच पर मुह में लगाम और दोनों हाथों में तलवारे ले रक्ष से लत्फतरानी का आगवन उता जैसे युद से वो युद करते हुए उधर आ रही है और कह रही है कि वही तुम्हारी करनी का यही परिनाम है लक्षिम भाई सुन्दर मेरा करतव्य पूरा हुआ आज तुम दमोदर्राव की रक्षा करना चलती हूँ अब तुमे तुम अब मुझे संभालो आओ जल दियाओ कहरे कि अब मैं मरनी वाली हूँ वह ज़्यादा घाहल हो चुकी है तो अपने बेटे को कहते हैं उनकी तुम स लड़ते लड़ते मरते हैं तो उसको मोत नहीं कहते हैं उसको वीरगती कहते हैं यह बड़े भाके से मिलती हैं मेरी यह बात याद रखना और उनके हाथों से तलवारें गिर जाती हैं तो फिर सुन्दर क्या करती है आगे बढ़कर रानी को अपने हाथों में समालती हूँ घबराओ मत मैं आपके सरीर को किसी सत्रू को छूने नहीं दूंगी लक्समी भाई कहते हैं मात्री भूमी की जै जैसे मरतव आदमी अटक अटक के बोलता है ना मात्री भूमी की जै ऐसे परदे के पीछे से आवाज आती है क्या आती है जाओ रानी याद रखेंगे हम ये करतग्य भारत वाशी यह तेरा बलिदान जगाएगा सव तंतरता अविनाशी तेरस मारक तू ही होगी तू खुद अमिट निसानी थी खूब लड़ी मरदानी वे तो जैसी वाली रानी थी ये आवाज यहां पर आती है पर दे के पीछे से और परदा गिर जाता है यानि कि नाटक पूरा खतम हो जाता है मनौ के बच्पन से शुरू होकर जासी जहांशी की रानी लक्ष्मी बाई की वेरगती तक बच्पन में मनु थी, बड़ी हुई, विभा हुआ, लक्षमी बाई हुई, जहांसी की रानी बनी और फिरुन की वीरगती होगी, ये इस पूरे नाटक में बताया गया है, ठीक है, बेटा इसके कर लेते हैं हम वर्ड मेनिंग, अस्त्र, अस्त्र वो होता है जो फेक कर चलाय आतिए, अमित, ने मियुटने वाला, आकर्मन, हमला, कृतग, यानि की उपकार्मान ने वाला, मुद्रा, मुखकी आकर्थि, लत्थपत सना हुआ, यानी जो खुन से भरा वाया, मित्थी से भरा वाया, जो इसको बोलते ते ना वो तय is सना हुआ, लत्थ celebrity, विभक्त बट स्मारक यादगार जो जिसकी स्मर्ती में बनाया जाए वह होता है स्मारक तो बेटा यह हमने लेसन पड़ा और इसके वर्ड मीनिंग कर लिये हैं और आगे का जो भी किसके question answer और भ्यास हैं वह हम करेंगे अपने अगली वीडियो में ठीक है थैंक यू